Welcome to our channel Satyavan Anand. Today we will discuss The Hindu editorial of the 19th of January 2023. तो आज है 19 January 2023 और हम आज डिस्कस करेंगे The Hindu Editorial को। तो आज The Hindu Editorial में हम पहले डिस्कस करेंगे एडिटोरियल और उसके बाद हम फिर डिस्कस करेंगे इसके current affairs सेक्शन को। तो हम एडिटोरियल का सेक्शन अलग होगा और current affairs सेक्शन अलग होगा। तो आज हम एडिटोरियल देखते हैं The Hindu में जो छपा है। तो जो एक दो एडिटोरियल हम देख रहे हैं, ये जो प्रेजेंट टाइम में चर्चा चल रही है भारत सरकार के आसपास, ये जो यूनियन गवर्नमेंट है और Supreme Court के बीच जो क्लैश चल रही है, इसी से रिलेटेड दोनों आर्टिकल हैं और Constitution की क्या चीज़ें हैं। जैसा कि हम जानते हैं 1973 में 24 अप्रैल 1973 को Supreme Court ने Kesavananda Bharati मामले में जजमेंट दिया था। उस जजमेंट को अब इसी साल अप्रैल में हम देख रहे हैं कि 50 साल पूरे हो जाएंगे। लेकिन जैसे ही 50 साल पूरा हो रहा है, हमारे उपराष्ट्रपति महोदय जगदीप धनखड़, उन्होंने क्या कहा है कि वो Supreme Court द्वारा दिए गए फैसले को वो सब्सक्राइब ही नहीं करते हैं। और 1973 में जो फैसला आया था Kesavananda Bharati बनाम Kerala, government of state of the Kerala के बारे में, तो उसी से रिलेटेड न्यूज है कि आखिर संविधान में क्या-क्या चीज़ें हैं और संविधान को क्या ऐसी चीज़ों से कोई खतरा भी है। अगर हम देखा जाए प्रेजेंट कॉन्टेक्स्ट में तो भारत में Supreme Court द्वारा जो फैसले दिए जाते हैं उन्हें कहा गया है कि Supreme Court का इंटरप्रिटेशन सर्वोच्च माना जाएगा, ऐसा Constitution में कहा गया है। लेकिन प्रेजेंट टाइम में हम देखें तो एक क्लैश जो चल रहा है मेनली जो जगदीप धनखड़ हैं उनका कहना है, फिर लॉ मिनिस्टर किरण रिजिजू हैं, उनका कहना है कि जो एन जे ए सी है जिसको स्क्रैप कर दिया था, नल एंड वाइड कर दिया था Supreme Court ने 2015 में, और नाइन्टी नाइन्थ Constitution अमेंडमेंट को भी नल एंड वाइड कर दिया था, वो कॉन्स्टिट्यूशनल के परवी में, Supreme Court के परवी में आता है कि नहीं, इस बात पर डिस्कशन चल रहा है। और अभी जस्ट किरण रिजिजू जो लॉ मिनिस्टर हैं उन्होंने ये भी कहा है कि जो Collegium सिस्टम है, अगर कोई नया सिस्टम नहीं बन रहा है जब तक, तो Collegium सिस्टम में गवर्नमेंट के एक नॉमिनी को भी इंट्रोड्यूस किया जाए। यानी अगर Supreme Court में जजेस की नियुक्ति करनी है तो सेंट्रल गवर्नमेंट यानी यूनियन गवर्नमेंट के नॉमिनी उसमें पार्टिसिपेट करेंगे, रहेंगे Collegium सिस्टम में, और जो state high court, high court है उसमें स्टेट गवर्नमेंट के नॉमिनी रहेंगे। यानी जो पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव या legislature हैं वो उसमें पार्टिसिपेट करेंगे। जजेज के जो प्रोसेसिंग होती है पूरी, उनकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, उनकी पोस्टिंग, उनकी एक्सपीरियंस, उनमें किस आधार पर एलिवेशन किया जाएगा, इन सब चीज़ों के बारे में बात की जा रही है।
तो अगर हम देखा जाए कि जो ये रिसेंट जो भी चीज़ें चल रही हैं सेंटर और स्टेट में, ये काफ़ी ज़्यादा टेंशन चल रहे हैं। Most criticism of the doctrine has been confined to the manner of its application rather than legitimacy. तो अगर हम देखा जाए कि जो Kesavananda Bharati का इस आर्टिकल के माध्यम से कहा गया है कि जो उनका वर्डिक्ट था वो जब आया 1973 में, उसको इमीडिएट इफेक्ट में भी आ गया था और उसके डिफरेंट सक्सेसिव गवर्नमेंट जो हैं Kesavananda Bharati मामले को एक्सेप्ट किए थे, रिकॉग्नाइज किए थे। लेकिन प्रेजेंट टाइम में हम देख रहे हैं कि उस टाइम दो हज़ार उन्नीस सौ तिहत्तर से लेकर के आज की देखी बात देखी जाए तो सबसे बड़ी चीज़ है कि वो कितना लेजिटिमेट है, कितना कानूनी रूप से वैध है, कॉन्स्टिट्यूशनल रूप से लीगल है, उससे ज़्यादा आवश्यक है कि उसको किस मैनर में उसे अप्लाई किया गया है, किस मैनर में उसको कंसिडर किया जा रहा है। अगर देखा जाए Collegium को टारगेट किया जा रहा है, ऐसा इस आर्टिकल में कहा गया, इसमें आर्टिकल के व्यू को हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं। Much of this criticism has been aimed at the functioning of the collegium, a body of the senior judges that making makes binding recommendation on the appointment of the transfer and transfer of the judges. तो इस आर्टिकल के माध्यम से कहा गया कि जो सबसे बड़ा क्रिटिसिज्म इस समय चल रहा है वो ये है कि Collegium सिस्टम का फंक्शन कैसे है, क्योंकि उससे के अंदर जो भी फंक्शनिंग होती है वो पब्लिक डोमेन में कभी बाहर नहीं आती, उसका कोई भी डाटा बाहर नहीं आता है, कोई जो है Collegium का मेंबर उसे रिलीज नहीं करता, Supreme Court रिलीज नहीं करता है, इसलिए उस पर जो है प्रॉब्लम चल रहा है। क्रिटिसिज्म की देखा जाए तो Vice President ने कह ही दिया है कि Kesavananda Bharati को सब केस जो है उसे सब्सक्राइब नहीं करते, यानी जो उसमें बेसिक स्ट्रक्चर का कॉन्सेप्ट दिया गया वो उसे नहीं मानते हैं, ऐसा कहा गया है। इसके अलावा देखा जाए तो दिसंबर महीने में जगदीप धनखड़ क्लेम किए थे, फिर उसके बाद जो अभी 11 जनवरी को ऑल को all India presiding officer assembly speaker का जो कॉन्फ्रेंस हुआ है जयपुर राजस्थान में, उसमें भी जगदीप धनखड़ कहे हैं और ओम बिरला जो स्पीकर ऑफ लोकसभा हैं उन्होंने भी इस बात को रिपीट किया है। तो इस बात को लेकर के देख रहे हैं उनका कहना क्या है, in a democratic society the basic of any basic structure is supremacy of people, sovereignty of parliament, the ultimate power is with the legislature. तो जगदीप धनखड़ कहे हैं कि जो सुपरमेसी एक्चुअल में है बेसिक स्ट्रक्चर वो पीपल के हाथ में होना चाहिए और सॉवरेनिटी ऑफ पार्लियामेंट होना चाहिए और अल्टीमेट पावर legislature के हाथ में होना चाहिए, उनका कहना है। लेकिन हम Constitution की बात करें तो भारत का पार्लियामेंट सोवरेन बॉडी नहीं है, इंडिया एक सोवरेन कंट्री है पर भारत का पार्लियामेंट सोवरेन बॉडी नहीं। इसका मतलब क्या होता है कि हम सारे निर्णय स्वयं लेंगे और किसी से प्रभावित हुए बिना, किसी के दबाव और प्रभाव में आए बिना। लेकिन पार्लियामेंट क्या है, वो Constitution के अंडर में काम करते, पर उसका एक परव्यू डिसाइड है जो पार्लियामेंट का परव्यू संविधान डिसाइड करता है। इसलिए जगदीप धनखड़ जो भी कहे हों Constitution में ऐसा लिखा है कि Constitution के अकॉर्डिंग इंडिया एक सोवरेन बॉडी है, सोवरेन कंट्री है, पर पार्लियामेंट एक सोवरेन बॉडी नहीं है।
Legislature also decide who will be there in other institution. उनका कहना है कि legislature डिसाइड करे कि किस इंस्टीट्यूशन में कौन लोग होंगे। इस तरीके की सिचुएशन हमें इस डोमेन में पाया जाना चाहिए, क्योंकि दुनिया के किसी भी ऐसा देश में ऐसा नहीं है कि जुडिशरी या कोई अलग इंस्टीट्यूशन लेजिस्लेटिव बॉडी द्वारा बनाए गए ला रूल या किसी अमेंडमेंट को स्क्रैप कर दें, नल एंड वाइड कर दें। आगे देखें, जो मिस्टर धनखड़ हैं उन्होंने जो हाईलाइट किया है जो केसेस को, उसी को बार बार ये लोग लिख रहे हैं। हम आइए मेन चीज़ को देखते हैं। But seeing as government Mister Rijiju confirmed in parliament last month has no plan to immediately any systematic change in the way of appoint जज। तो किरण रिजिजू जो ला Union Law Minister, उन्होंने पिछले ही महीने पार्लियामेंट में कहा था कि अभी कोई हम बहुत बड़ा सिस्टमेटिक चेंज नहीं करने वाले हैं जो जजेस के अपॉइंटमेंट से रिलेटेड हो, ऐसा उन्होंने पार्लियामेंट में कहा था। And given that the government itself has done little to promote transparency, तो उनका कहना था गवर्नमेंट इसमें ट्रांसपेरेंसी को अप्रोच करेगी, प्रेजेंट जो अप्रोच है उसमें कोई इन प्रिंसिपल अनप्रिंसिपल कोई चेंजिंग विशेष हम नहीं करने वाले हैं। और ऐसा उनका कहना था कि जुडिशरी की ऑटोनॉमी को हम मेंटेन करेंगे। आगे देखा जाए the foundation of the constitution, तो फाउंडेशन ऑफ Constitution की बात करें हम, one can see that the constitution is a product of collective vision. ये सच है, जो संविधान बना है हमारा करीब साठ देशों के संविधान को ले करके पढ़ करके एनालिसिस करके बनाया गया है। और फिर वहाँ पर संविधान सभा बनाई गई थी, दो तीन लोग नहीं बनाए थे, तो संविधान सभा ने उस पर डिस्कस किया। सबसे खास बात है हमारे संविधान की कि कोई भी चीज़ क्लाज पर किसी आर्टिकल पर वोटिंग नहीं हुआ है, हर चीज़ को कंसेंसस सहमति से तैयार किया गया है और उस चीज़ की को हम देख सकते हैं कि कलेक्टिव विजन है। इसी कलेक्टिव विजन को हम देखते हैं किस तरीके से हमको दिखता है डिस्टिंक्ट अलग तरीके से among other that India would be govern by the rule of law. India का पूरा सिस्टम जो है रूल ऑफ लॉ पर डिपेंड है। That our structure of the governance would rest on Westminster parliamentarism, that the power of the legislature, the executive and judiciary would be separate, that court would be independent of government. तो हमारा सिस्टम जो है पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट है, लेकिन हम वेस्टमिंस्टर पार्लियामेंटेरिज्म को मानते हैं। क्यों? वेस्टमिंस्टर को पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट को कहा जाता है। ये क्या है? ये एक्चुअल में लंदन का वो जगह है जहाँ पर ब्रिटिश पार्लियामेंट स्थापित है, इसलिए उसको वेस्टमिंस्टर मॉडल भी कहा जाता है। और उस मॉडल में ऐसा कहा गया है कि एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेटिव और जुडिशरी ये तीनों बॉडी सेपरेट रहेंगी, एक दूसरे में इंटरफेरेंस नहीं करेंगी जब तक कि कोई कॉन्स्टिट्यूशनल ब्रीच ना हो। संविधान का आर्टिकल 50 अनुच्छेद 50 भी यही कहता है कि लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी के बीच सेपरेशन ऑफ पावर होगा, यानी जो लेजिस्लेटिव बॉडी है और Supreme Court है, High Court या जुडिशरी है, उनके बीच कोई भी इंटरफेरेंस नहीं हो सकता है जब तक कि दोनों एक दूसरे के मामले में इंटरफेयर ना करें या Constitution को ब्रीच ना करें। Now ask yourself the following question. अब इस आर्टिकल में कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं, उसे ज़रा हम देखते हैं क्या है। What happen when amendment made to the Constitution harm one or more of these principle in manner that alter the Constitution's identity. अब अगर हम देखा जाए सुप्रीम जो जगदीप धनखड़ हैं Vice President, उनके अकॉर्डिंग अगर पार्लियामेंट सोवरेन है तो जो भी चाहे चेंज कर सकती है, और जब कुछ भी चेंज कर सकते हैं तो वो क्या करते हैं, कोई ऐसा नियम बना सकते हैं जो उसके बेसिक स्ट्रक्चर को या संविधान को बहुत ज़्यादा उसके प्रिंसिपल को हार्म पहुंचाए। उस स्थिति में Constitution की आइडेंटिटी क्या बचेगी? Would the Constitution remain the same Constitution that was adopted in 1950? इसके अलावा दूसरा क्वेश्चन है, हमारे इतने ज़्यादा अमेंडमेंट हुए हैं तो जो 1950 में Constitution बना था तो क्या वही Constitution है? एग्जैक्टली नहीं है। जो हमारा Constitution है इसमें 105 बार संशोधन हो चुके हैं, 105 टाइम्स अमेंडमेंट है done from 1950 to till date. तो 1951 में ही पहला संविधान संशोधन आ गया, 1950 में एक्टिव हुआ, 1951 में ही संविधान संशोधन शुरू हो गए और उसके बाद धीरे धीरे हम देखते हैं 105 संविधान संशोधन हो गए। Should parliament amend the Constitution to replace the Westminster model system with a presidential style of governance? Would the Constitution character be preserved? अगर कोई पार्लियामेंट ऐसा चेंजिंग कर दे कि वेस्टमिंस्टर मॉडल में पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट जिसमें प्राइम मिनिस्टर जो है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का हेड होता है और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो होता है वो हेड ऑफ द गवर्नमेंट होते हैं, यानी prime minister head of the government है और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया या किसी भी कंट्री के जो प्रेसिडेंट होते हैं हेड ऑफ द स्टेट होते हैं। क्या उस सिस्टम को प्रिजर्व किया जा सकता है? Or consider something rather more radical, can parliament through amendment efface the right to life guaranteed in article 21? इसके अलावा अगर हम एक चीज़ हम देखते हैं, procedure established by the law law और प्रोसीजर अगर देखा जाए तो लॉ जो बनाई जाती है, procedure due process of law और प्रोसीजर इस्टेब्लिश्ड बाय लॉ। तो प्रोसीजर इस्टेब्लिश्ड बाय लॉ का मतलब होता है जो भी प्रोसीजर लॉ बना दिया जाएगा legislature द्वारा वो सही है, लेकिन ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ कहता है कि उसे नेचुरल जस्टिस पर भी सेटिस्फाई होना चाहिए। तो अगर हम बात करें आर्टिकल 21 की, जो जीवन की स्वतंत्रता की बात करता है, लाइफ की गारंटी देता है, अगर हम ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ को न मेंटेन करें तो हो सकता है वो भी खतरे में पड़ जाए। तो would this not result in the creation of document of government that is not no longer the Constitution of India. इस तरीके से देखते हैं तो एक संकट हमें दिख सकता है।
आगे हम देखें Kesavananda Bharati केस में ये सब कहा गया था, जो भी चीज़ें आई थी उससे पहले एक्चुअल में देखा जाए जर्मन प्रोफेसर थे डेट्रिच कोनार्ड, उन्होंने एक्चुअल में फरवरी 1965 में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में कुछ उन्होंने एक लेक्चर दिया था। उसमें उन्होंने क्या कहा था, any amending body organised within the statutory scheme howsoever verbally unlimited its power can not by its very structure change the fundamental pillar supporting its constitutional authority. तो ये जो प्रोफेसर थे Kesavananda Bharati का केस का एक्चुअल में फैसला आता है 1973 में। तो 1965 में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में उनका कहना था कि जो भी कोई स्टेचुरी स्कीम है, ऑर्गेनाइजेशन है, वो अनलिमिटेड अगर उनको पावर दे दिया गया तो उसके फंडामेंटल पिलर को ही चेंज कर देंगे तो Constitution की जो अथॉरिटी है वही हो सकता है चेंज हो जाए, कम हो जाए, इस बात का खतरा रहेगा। इसलिए इसका कहने का मतलब है कि बेसिक स्ट्रक्चर मेंटेन होना चाहिए। अगर देखे जाए तो Minerva Mill versus Union of India 1980 में भी एक मामला आया था, उसमें भी Supreme Court ने लैंडमार्क जजमेंट दिए थे और उसमें भी उन्होंने रिपीट किया था कि Kesavananda Bharati द्वारा मामले में दिया गया फैसला सही है। And incidentally at the stake there was an very survival of the idea that fundamental right are inviolable. तो Supreme Court का मिनर्वा मिल केस में कहा गया था। इसके अलावा देखें तो मेनका गांधी के केस में भी कहा गया था कि फंडामेंटल राइट को स्क्रैप नहीं किया जा सकते हैं, पार्लियामेंट इसे, इसे जो है स्क्रैप नहीं, parliament too is a creature of the constitution. तो पार्लियामेंट खुद Constitution के द्वारा बनाया गया है। आर्टिकल हम देखते हैं 79, 80, 81, उन्यासी, अस्सी, इक्यासी, यही बात ही करते हैं। पार्लियामेंट, राज्यसभा, लोकसभा की बात करते हैं, उनके क्रिएशन की बात करते हैं। तो Constitution द्वारा ही संविधान पार्लियामेंट बनाया गया, इसलिए पार्लियामेंट उसमें मनचाहा चेंज नहीं कर सकता। इस आर्टिकल के अकॉर्डिंग ऐसा कहना है। Therefore it can only have the such power that expressed vested on it. इसलिए हमें जो पावर दिए गए उन पावर की ही बात की जानी चाहिए, न कि अदर किसी पावर की बात होनी चाहिए। अगर देखा जाए, अगर become supreme over it because it would have power to alter the entire constitution including its basic structure. सबसे बड़ी बात यह है कि अगर हम Constitution की अथॉरिटी को सीज कर दें कि Constitution की अथॉरिटी क्या है, वो सारी पावर पार्लियामेंट को दे दी जाए, तो हो सकता है पार्लियामेंट कल दिन ऐसा नियम बना दे कि उसमें बेसिक स्ट्रक्चर या Constitution के अन्य पावर को ही रिमूव कर दे। इस चीज़ से बचना चाहिए। The principle that parliament is proscribed from the changing the constitution's essential feature is rooted in the knowledge that the constitution as originally adopted was built and the in intelligible moral foundation. तो पार्लियामेंट का सीधा मतलब है कि पार्लियामेंट को जो ला दिए गए हैं उन पर विचार किए जाने चाहिए, क्योंकि जो Constitution बनाया गया एक दिन में नहीं बना है, उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगा है, उसमें काफ़ी ज़्यादा विचार हुए हैं। जस्टिस एच आर खन्ना जो कि Kesavananda Bharati केस के फैसला लिखे थे, उनका क्या कहना है, उन्होंने वर्ड अमेंडमेंट के बारे में भी बात की थी कि अमेंडमेंट बड़ा ध्यान से होना चाहिए। अमेंडमेंट का मतलब ये नहीं है कि पूरा तरीके से चेंज किया जाए। अगर डिक्शनरी की बात करें तो डिक्शनरी में अमेंडमेंट का क्या मतलब है, minor change or addition design to improve a text, यानी किसी चीज़ को, टेक्स्ट को अगर हम थोड़ा सा माइनर चेंज करें, उसमें अमेंडमेंट करें कि उसकी एक्चुअल मीनिंग को इम्प्रूव कर दिया जाए, तो उसे ही अमेंडमेंट कहा जाता है। इसका मतलब क्या है, हम उस पूरे क्लास को, पैराग्राफ को नहीं चेंज कर सकते हैं, हम थोड़ा सा चेंजिंग इसलिए करेंगे उसमें इम्प्रूवमेंट आ सके। There is no doubt that on occasion of the court's interpretation of this feature has suffered from the incoherence. ये भी सही है, जब Kesavananda Bharati का केस का फैसला आया था, एक्चुअल में तेरह जजों की बेंच ने उसे फैसला दिया था, तेरह जजों में सात छः का फैसला आया था, यानी देखा जाए तो छः जज तो इसके अगेंस्ट ही थे। एक मामला हो सकता है क्योंकि आगे चल के हमारा जहाँ अनुमान है इन फ्यूचर इसको भी लेकर के उठाया जाएगा कि आखिर उन जो छः लोगों ने फैसला दिया था उनमें उन्होंने क्या, क्योंकि Supreme Court के आर्डर में ये क्लियर है कोई जज अगर एग्री न करे किसी मामले को तो वो अलग से जो ओवरऑल डिसीजन दिए जा रहे हैं उसमें उनका अपना व्यू क्या है वो अलग से दे सकते हैं। जैसे सबरीमाला केस में भी हुआ था, तो अगर जो छः जजों ने क्या कहा, जिनको जिन्होंने उसके अगेंस्ट में नियम दिया और सात लोगों ने अलग दिया, जो डिसीजन आया था उसमें छः लोगों का क्या व्यू था उसको भी हम देखेंगे फ्यूचर में, कोई ना कोई ऑफिशियल कैपेसिटी में इंटरप्रेट करने की कोशिश करेगा। तो ये था इस आर्टिकल की चीज़ें। इसी से रिलेटेड फिर से एक और आर्टिकल है कि जो Kiren Rijiju Chek do not cross, ये आर्टिकल है जो कि आया है। Union Law Minister जो हैं उन्होंने एक चीज़ कही है, लेटर लिखा है Supreme Court को कि उन्हें भी पार्टिसिपेशन मिलना चाहिए, नहीं यूनियन गवर्नमेंट को और रिस्पेक्टिव High Court के लिए स्टेट गवर्नमेंट को मिलना चाहिए नॉमिनी के रूप में जब Collegium सिस्टम अपना असेसमेंट कर रहा हो जजेस के अपॉइंटमेंट के लिए। तो यहाँ पर आर्टिकल है Chek do not cross, यानी उस पर रोक कर कोई चीज़ ट्रांसपेरेंसी ना दिखे, इलीगल दिखे तो उस पर चेक करें, रोकथाम लगाएं, पर सारे लिमिट को क्रॉस न करें। Government should work towards systematic reform not attack the judiciary. तो गवर्नमेंट को किसी भी तरीके के रिफॉर्म करने की कोशिश करनी चाहिए पर उस पर जुडिशरी पर अटैक नहीं करना चाहिए। इससे रिलेटेड एक आर्टिकल है, आइए देखते हैं क्या है इसमें।
देखा जाए जैसे Union Law Minister ने लेटर लिखा है चीफ जस्टिस को कि उन्हें जो है एग्जीक्यूटिव में उन्हें Collegium सिस्टम में पार्टिसिपेशन के लिए एक नॉमिनी के लिए मिलना चाहिए जगह, और अगर स्टेट High Court में ना अपॉइंटमेंट हो रहा है तो वहाँ के रिस्पेक्टिव स्टेट गवर्नमेंट को मिलना चाहिए। तो इसका अगर रिपोर्ट की बात करें, रिपोर्ट से ये पता चलता है एक्चुअली मिनिस्टर चाहते क्या हैं, क्योंकि लेटर जो लिखे हैं वो ऑफिशियल कैपेसिटी में लिखे हैं, वो किसी रैली में नहीं बोले हैं। तो ऑफिशियल कैपेसिटी में जो लेटर लिखे हैं उसमें एक चीज़ सामने निकल के आई है, जो निकल कर आ रही है रिपोर्ट के माध्यम से कि लॉ मिनिस्टर चाहते क्या हैं। तो लॉ मिनिस्टर चाहते क्या हैं कि एक फॉर्मेशन किया जाए, सर्च एंड इवेल्युएशन कमेटी बनाई जाए जिसमें गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव हैं जो नाम को सजेस्ट करेंगे Collegium सिस्टम के लिए, यानी जजेज Supreme Court के और गवर्नमेंट के नॉमिनी दोनों लोग रहेंगे। High Court के जब मामला आएगा तो High Court और Supreme Court के जजेज होंगे, और वहाँ पर जो High Court हो रही है High Court में साथ साथ स्टेट गवर्नमेंट के कुछ नॉमिनी आएंगे search and search and evaluation committee में। आगे देखा जाए जो also understood to have asked for representative of the union government in the Supreme Court Collegium and a state government representative in the High Court Collegium. There is little doubt that the government anger is towards the 2015 judgment. ये चीज़ें सामने निकल के आ रही हैं। एक्चुअली हम देखा जाए कई महीनों से ऐसा चल रहा है और सारा खेल इस तरीके से चल रहा है कि एन जे ए सी जो नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन है उसको Supreme Court ने स्क्रैप किया था, नल एंड वाइड किया था, और साथ ही साथ नाइन्टी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल को भी उन्होंने नल एंड वाइड कर दिया था। उसी को लेकर के सारा डिसएग्रीमेंट चल रहा है Collegium और इसमें समस्याएं चल रही हैं। और ये जब तक रिफॉर्म सिस्टमेटिक एक स्ट्रांग रिफॉर्म नहीं होगा तब तक क्लैश सामने आते रहेंगे। It is difficult to avoid the impression that government tactics are bordering on the veil warning. अगर देखा जाए तो गौर इस आर्टिकल में ऐसा कहा गया है कि गवर्नमेंट जो है कुछ रणनीति अपना रही है जिससे कि वो उसमें इंटरफेरेंस कर सके, जैसे deliberately delaying action and recommendation. जो Collegium सिस्टम द्वारा रिकमेंडेशन किए जा रहे हैं जजेज के अपॉइंटमेंट के लिए, उसमें गवर्नमेंट डिले कर रही है। जो बार बार जो नाम भेजे जा रहे हैं रिकंसिडरेशन के लिए, जैसे दोबारा भेजे उसमें भी वो कंसिडर नहीं कर रहे हैं, इग्नोर कर रहे हैं। साथ ही साथ जो है वो कैंपेन चला रहे हैं कि जो Supreme Court का फैसला है वो उसे लेजिटिमेट नहीं कर रहे हैं, डीलेजिटिमेट, ऐसी चीज़ें सामने दिख रही हैं। अगर देखा जाए तो Supreme Court है judiciary that has been quite accommodative of the government's concern on the judicial side in recent year. तो कुछ समय हम देखिए, एक सिंपल सी बात है, जब सेंट्रल गवर्नमेंट, यूनियन गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होगी तो क्लैश हमेशा बढ़ता है और उस समय वो डोमिनेंस कंडीशन में आ जाती है। जब सेंट्रल गवर्नमेंट त्रिशंकु से बनती है, बहुत सारे राजनीतिक पार्टियों को मिला करके बनती है, कोई स्पष्ट बहुमत नहीं होता है, तो वहाँ पर Supreme Court के पास पावर, जुडिशरी के पास पावर ऑलरेडी आ जाती है। तो प्रेजेंट जो गवर्नमेंट है एनडीए की, तो उसमें इस चीज़ दिख रहा है क्योंकि उसके पास बहुत बड़ा बहुमत है, इसलिए वो डोमिनेंस कर रहे हैं। जब इंदिरा गांधी की गवर्नमेंट थी तो ऐसा भी था, राजीव गांधी गवर्नमेंट में ऐसा था। ये चीज़ें हमेशा देखने को मिलती है और ऐसा भारत में नहीं है, दुनिया के हर देश में मिलती है। लेकिन एक्चुअल देखा जाए तो भारत और America, United State of America के Supreme Court के अलावा दुनिया के अन्य किसी भी कोर्ट के पास इतना पावर नहीं है कि लेजिस्लेटिव और लेजिस्लेटिव बॉडी पार्लियामेंट को एग्जीक्यूटिव को डायरेक्ट चैलेंज कर सकें। The only conclusion is that the current regime want absolute control over who gets to be judges in the country. Article का क्या कहना है कि प्रेजेंट गवर्नमेंट ये चाहती है कि जजेस की नियुक्ति कैसे हो, कौन जज बनेगा, ये गवर्नमेंट डिसाइड करे। A system of checks and balances that prevent any one branch gaining the upper hand is essential for democratic functioning. तो आर्टिकल का कहना है कि जो चेक एंड बैलेंस है, एक्चुअली देखा जाए UPSC इस पर लगातार कई सारे क्वेश्चन पूछे हैं, मेंस में उन्होंने क्वेश्चन पूछे हैं, चेक्स एंड बैलेंस जो हैं जुडिशरी और लेजिस्लेटिव बॉडी के बीच वो हमेशा मेंटेन होना चाहिए। ये बिल्कुल सही है कि किसी भी तरीके की इंटरफेरेंस रोकने के लिए, डेमोक्रेटिक फंक्शनिंग करने के लिए, देश की डेमोक्रेटिक फंक्शनिंग और उससे सारे इंस्टीट्यूशन को एक सोवरेन बॉडी, सोवरेन बॉडी नहीं, स्टेचुरी बॉडी या कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी को उनके अथॉरिटी को मेंटेन करने के लिए ये अति आवश्यक है कि चेक्स एंड बैलेंसेज होना चाहिए। तो ये था आज का आर्टिकल। अगर हम देखें तो इसके बाद जो आर्टिकल है signals of the slow return in to peace in Syria. अब सीरिया में पीस रिटर्न नहीं हो रहा, वहाँ पर शांति स्थापित नहीं हो रही है, इससे भारत के ऊपर बहुत बड़ा इफेक्ट नहीं पड़ेगा क्योंकि सीरिया भारत में बहुत ज़्यादा स्ट्रांग रिलेशन नहीं है। रिस्क एंड रिवार्ड, जल्लीकट्टू से रिलेटेड, जल्लीकट्टू में चार लोग मारे गए, तो ये कंसर्न है, लेकिन इसको रीजनल लेवल पर ही सुलझाया जा सकता है। तो ये हमारे लिए, और इसको न्यूज हम कल देख चुके हैं, इसलिए को बहुत ज़्यादा आर्टिकल के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट नहीं है। तो ये था आज का The Hindu Editorial. आगे हम मिलेंगे current affairs में। तो अगर इस चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करें और शेयर करें। Thank you. फिर मिलते हैं जल्दी current affairs में।